आज हम रिव्यू कर रहे हैं डबलू आर्वी इसका अडी का फ्रेंट व्यू आप देख रहे हैं लोस हम देखते हैं इसका हैड लैंप्स जो की पॉजेक्टर हैड लैंप्स है इसका अब्रेड है 16.5 kmpl मैक्स पावर 19 PS रिटिंग कपसिटिंग 5 प्यूल टैंक कपसिटिंग 40 लिटर्स इंजन डिस्पलेश्पेंट 1199 CC मैक्स टॉप देता है 110 NM अबुट स्पेस है 363 लिटर्स सुब कटेग्री में आती है ये अब्स चंट्रोल यस सेंटर लगिए स्ट्रूस कंट्रोल नो फ्रेंट सस्पेंशन स्टॉप कोल स्प्रेंशन 17.7 cm इंस्ट्रक्शन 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 पंसोल अनलाउट गवेट 1084 kg पावर सीट नो अवर प्म इलेक्स्ट्रक्शन इंसट्रक्शन बीर विम और क्लेशन इंस्ट्रक्शन इंस्ट्रक्श खरर men आता है ओव 14-0 या लोकिंन इंसेश्ट के धस्व गव dolor यह आप देख रहें साइड वियू बहुत इच्छी गाड़ी है यह Honda की WRB और काफी इंडिया में सेल भी हुई है इसकी सुरुवात होती है अब चलते हैं इंटिरियर की तरफ इंटिरियर जिखा जाते हैं आपको इंटिरियर की बात करते हैं तो हुआ है यह है काइस्टेरिंग कंट्रोल हो सकता है उपर नीचे और यह मैनुवल गियर सिस्टम देखे होंडा है इंटिरियर सिस्टम मैनुवल है लेकिन कितना छोटा होता है यह इंफोटेन्मेंट सिस्टम है डैस्पोर्ड आप देखिये एक मिनी सुवी टाइप है डबलो आर्वी स्टेरिंग कंट्रोल्स सरकल में दिये हुए है होंडा की बैजिंग यह है विंडो कंट्रोल्स यहां पे भी कॉप होल्डर दिया हुआ है और हैंड्रेस्ट दिखाते हैं आपको काफी अच्छा हैंड्रेस्ट है गीर बॉक्स देखें उपने छोटा आया इसका नेक्शन स्टीट ट्वेंटी क्रोम हैंडल्स मैं आपको दिखाता हूं पीछे बैठके पीछे अगर आप देख सकते हैंड्रेस्ट काफी कमपरटेबली में बैठा हूं और उपर देखिए इसमें आप संरूफ भी दिया हुआ है हाँ आज आवे तो इस रेंज में शेशिव में टॉप मॉडल में ही होगा संरूफ तो लेकिन संरूफ एक बहुत अच्छा फीचर है हाँ अगा की गाड़िया बहुत अच्छी होती है और हंडा ज्यादा मोडल ही निकालता है दीरे धीरे ही वह गाड़िया लांच करता है यह तेल लेंश आपने देखी लिए होंगे यह आइवीटी है आइवीटेक बीएस है यह वाल आपने थी है हांपे जो बैक साइड में है प्लास्टिक है लेकिन प्लीशन है बहुत अच्छा लग रहा है और रूफ रेल्स में आपको दिखा जिते हैं यह शार्क्विन एंटीना और यह है रूफ रेल्स तो यह थी होंडा डबलू आर्वी जो हम चंडीगड के होंडा सोरूम में अभी रिव्यू कर रहे हैं और यह हमारा इंडिया टूर है और देश स्ट्रॉंग बने इंटर्नेट पर आजादी देश के लिए बहुत जरूरी है जिससे की हमारा देश वर्ल लीडर बन सकता है थैंक यू हमारे एप के लिंक्स डेक्स्क्रिप्शन में एवलेबल है